पाइलेट्स को जादा कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ती क्यूंकि हाई एल्टिटूट पर प्लेइन को सीधा फ्लाइ करना होता है जो कि आटो पाइलेट आसानी से कर सकता है इसी दोरान दोनों में से एक पाइलेट थोड़ी समय के लिए सो भी सकता है पाइलेट्स के सामने असल चुनोती प्लेइन के लेंडिंग के दोरान आता है पाइलेट्स के दुवारा किया गया एक छोटी सी गलती भी प्लेइन को पलक जपकते ही कई टुकडों में बिखेर सकता है इसलिए प्लेन्स को बेहत बारिकी से, सावधानी से, हर प्रोसेस को एक सीक्वेंस में किया जाता है और आज के इस वीडियो में हम इसे डीटेल में चर्चा करेंगे कि कैसे एक प्लेन को पाइलेट सुरचित लेंडिंग करा पाता है तो सपोज ये है हमारा AR airline जो कि 40,000 फीट के एल्टिटूड में फ्लाइ कर रहा है और ये तेजी से एरपोर्ट की तरफ बढ़ रहा है जैसे जैसे प्लेन एरपोर्ट के नजदीक जाएगा वैसे वैसे प्लेन के एल्टिटूड में कमी करना पड़ेगा लेकिन कब क्या जब प्लेन एरपोर्ट से 200 किलोमीटर दूर हो या फिर 300 किलोमीटर दूर हो तब प्लेन के एल्टिटूड को कम करना शुरू करे वैल इसका जवाब चुपा है प्लेन के एल्टिटूड पर एक प्लेन को कब लेंड करना है यह depend करता है कि plane का altitude कितना है हमारा plane 40,000 feet के altitude में fly कर रहा है यहाँ पर pilot हर 1000 feet को 3 nautical miles मान लेता है और plane 40,000 feet के altitude पर है इसलिए 40 into 3 यानि कि 120 nautical miles अब क्योंकि 1 nautical miles बराबर होता है 1.58 km का इसलिए 120 nautical miles को अगर हम km में बदले तो हमें मिलेगा 222 km यानि कि जो plane 40,000 feet के altitude में fly करता है वो तब नीचे उतरना सुरू करेगा जब वो airport से 222 km के distance में पहुँच जाएगा अब क्योंकि हमारा भी plane 40,000 feet के altitude पर है इसलिए हम तब plane को decent करना सुरू करेंगे जब हमारा plane airport से लगभग 222 km के दूरी पर होगा और दोस्तो हैरानी की बात तो ये है कि ये सारा calculation पाइलेट अपने दिमाग से ही करता है इसलिए तो पाइलेट बनने के लिए इंगलीज के साथ साथ mathematics का भी होना जरूरी है जैसे जैसे plane airport के नजदिक जाता है वैसे वैसे हम plane के altitude को कम करते जाएंगे 40,000 feet फिर 30,000 feet फिर 20,000 feet फिर 10,000 feet अब यहाँ पर हमें कम हो रहे altitude को रोकना पड़ेगा और इसे कहा जाता है end of descent यानि कि जब plane runway से 222 km दूर रहेगा तब हम plane के altitude को कम करते करते लगभग 5000 feet के altitude पर ले आएंगे अब क्योंकि plane तेजी से 40,000 feet के altitude से 5000 feet के altitude में लाकर इसे नीचे जाने से रोकना है इसलिए हमें plane के flaps का इस्तिमाल करना पड़ेगा इतना करने के बाद हमारा plane 5000 feet के altitude में fly करने लगेगा दोस्तो हर plane में एक checklist होता है जिसमें plane को उड़ाने का सारा instructions लिखा होता है कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि योक में भी एक checklist लगा होता है क्या यही वो checklist होता है well जवाब है नहीं एक्जामपल के लिए suppose आप एक phone खरीते हैं और आपको एक back cover free में मिलता है पर उस back cover का उतना काम नहीं होता क्योंकि phone तो उसके बिना भी चल जाएगा plane के योक में भी checklist होता है पर उसके अलावा भी pilot के पास एक detail checklist होता है even airline company बिना checklist वाला योक भी खरीच सकता है जैसे कि हम बिना back cover का phone खरीच सकते हैं हमारा plane 5000 feet के altitude पर था हमने checklist को follow किया और अब हमें airport के runway पर focus करना पड़ेगा और सही runway का selection करना पड़ेगा पर केसे? वेल इस पर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है लिंक आपको description में में मेलेगा अब runway को point करने के साथ साथ speed brake को भी active करना पड़ेगा ताकि plane में drag create हो और plane का speed slow हो जाए ये speed brake plane को उपर जाने से भी रोकता है इसके बाद cabin में announcement करना पड़ेगा ladies and gentlemen हमारा plane land करने वाला है तो seatbelt वगेरा बांद लो और phone यूज कर रहे हैं तो अभी के लिए packet में डालो अब हमारे plane में कोई भी passenger नहीं है तो फर्क नहीं पड़ता कि मैं announcement किस तरह करूँ इतने सारे instructions को follow करते करते plane लगभग 5000 feet के altitude से 3000 feet के altitude पर आ जाएगा अब runway का भी selection हो चुका है अब हमें उस runway के center line को focus करना पड़ेगा इतना करने के बाद भी landing process खतम नहीं होता 2000 feet के altitude में आने के बाद ऐसा बिलकुल भी नहीं है कि runway को focus करते करते directly plane को उतारते नहीं ऐसा बिलकुल भी नहीं होता यहाँ पर हमें glide slope को ध्यान देना पड़ेगा अभी ये glide slope क्या होता है तो suppose ये है runway और plane का position हो सकता है यहाँ पर हो या फिर यहाँ पर हो या फिर आसपास कहीं भी हो क्या यह directly runway पर land कर सकता है well जवाब है नहीं इसके लिए एक निर्धारित बात यानि कि रास्ता होता है जिसे कहा जाता है glide slope ये glide slope different different भी हो सकता है ये depend करता है airport के runway पर but normally ये 2.8 से 3.5 degree तक होता है तो आईए इसे एक example से समझते हैं दोस्तो runway पर एक मोटा पट्टी होता है जिसे कहा जाता है displaced threshold एक plane glide slope को follow करते हुए इसी पट्टी के आगे land करता है और इसी slope का angle 2.8 से 3.5 तक हो सकता है सपोज runway के पीछे कोई पहाड परवत या उची building है तो glide slope को थोड़ा बढ़ा दिया जाता है और इसे बढ़ाने का maximum limit होता है 3.5 degree यानि कि अगर किसी runway का glide slope 3.5 कर देने के बाद भी वो किसी परवत या building से टच करता है तो plane उस रास्ते से land नहीं कर पाएगा तो plane उस रास्ते से land नहीं कर पाएगा example के लिए लुकला एरपोर्ट है जो कि नेपाल में अस्थित है इसके पीछे एक विसाल परवत है जिसके कारण runway के glide slope के बीच में ये परवत आ जाता है अब क्यूंकि plane 2.8 से 3.5 degree के अंदर ही landing कर सकता है और इसके बीच एक परवत आ चुका है इसलिए इस रास्ते से कोई भी plane landing नहीं कर सकता तो अब आते हैं सीधे point पर हमें अपने plane को इसी रास्ते से runway के heading और center line को point करते हुए नीचे ले जाना पड़ेगा इसके बाद हम landing gear को down कर देंगे और landing gear के light को भी on कर देंगे यहां पर flaps को 30% करना पड़ेगा अब हमें final landing checklist को देखना पड़ेगा gear down है या नहीं landing lights on है या नहीं flaps 30% है या नहीं इसके अलावा landing clearance मिला है या नहीं इतना सब हो जाने के बाद हमारा plane लगभग 1000 feet के altitude पर आ जाएगा 1000 से 500 feet तक जाते जाते एक बार फिर से cross check करना पड़ेगा सारे instrument ठीक से काम कर रहा है या नहीं radar वागेरा सब okay है या नहीं इसके बाद runway clearance चेक करते हुए हमें plane को 100 feet, 50 feet, 40 feet तक ले आना पड़ेगा यहां पर अब हमें ये ध्यान देना पड़ेगा कि plane का nose up हो ऐसा होने से drag अधिक create होता है और plane जल्दी से slow down होने लगता है जब plane runway से लगभग 20 feet उपर होता है तब हमें thrust liver को idle पर कर देंगे और nose को उपर की और रखते हुए plane को touchdown कर देंगे इसके बाद reverse thrust को on कर देंगे wheels का ground से touch होते ही automatically brakes लगना सुरू हो जाएगा और कुछ देर बाद plane रुख जाएगा इसके बाद landing lights को off करके speed breakdown, weather radar, weather radar brakes वगेरा को off कर देंगे और यहाँ पर हमें APU को on रखना पड़ेगा APU यानि auxiliary power unit जो की एक छोटा सा jet engine होता है plane के tail में और यह APU पूरे plane में electricity supply करता रहेगा तो यह था पूरा process कि कैसे एक plane को सुरचित landing कराये जाता है फिलहाल इस वीडियो में अभी तक लिए बस इतना ही वीडियो अच्छा लगा तो like कर देना बुरा लगा तो dislike कर देना और दोनों ही केस में चैनल को सब्सक्राइब कर देना किनकि इस चैनल में सीखने के लिए बहुत कुछ है तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए देखते रहेए और सीखते रहेए जाहिंद बंदे मातरम सो गाइस अगर आपने मेरा दूसरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा जाओ और सब्सक्राइब करो वहाँ पर मैं प्लेन के अलावा और भी बहुत सारे इंफोर्मेटिव वीडियो लाता रहूंगा फिलहाल कुछ दिनों से मैं वहाँ पर एक्टिव नहीं था लेकिन अब मैं वहाँ पर भी काफी एक्टिव रहूंगा सो गाइस ये है चैनल का लोगो जाओ और ए आर इंफो को सब्सक्राइब करो और ये वीडियो कैसा लगा कमेट पर जरूर बताना और अगर आप चाहते हैं कि मैं किसी टॉपिक पर वीडियो बनाओ तो नीचे कमेट पर जरूर बताना और हाँ टॉपिक कोई भी हो सकता है प्लीन से रिलेटेड या फिर उससे भी अलग तो बस ये एक छोटा सा इंफोर्मेशन था तो बस ये छोटा सा इंफोर्मेशन था जाओ और सब्सक्राइब करो जैहिंद वंदि मातरम